Maharashtra चुनाव के आखिरी दिनों में mahayuti और mahavikas aagaadi ने पूरी ताकत झोंक दी है। चुनाव प्रचार अपने चरम पर पहुंच गई है और Vikas के मुद्दे धीरे-धीरे gayab हो गई है और बयानबाजी तेज हो गई है।
mahayuti सरकार बनने के बाद देश में सबसे ज्यादा निवेश।
भाइयों बहनों, और इस बार Maharashtra में mahayuti.
मोदी जी का कार्य पिछले 10 वर्ष के अंदर पूरे देश ने देखा है।
अरे जान भी चली जाए, न स्वराज दूंगा न स्वधर्म दूंगा।
नरेंद्र मोदी जी का उसमें हाथ नहीं था क्या कि सरकार को गिराने की जो मीटिंग हुई थी उसमें अदानी जी बैठे थे?
इंडिया आघाड़ी की सरकार जरूर आएगी।
एक दूसरे पर आरोप प्रत्यारोप का सिलसिला चल रहा है और बाकी मुद्दे जमीन से ऊपर उठ गए हैं। आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे कि Maharashtra के चुनाव की सटीक समीकरण क्या है और यह चुनाव किसके पाले में जा रही है। Maharashtra की समीकरण और धरातलीय स्थिति इस चुनाव की हकीकत क्या कहती है, आज की इस वीडियो में इसी पर बात करेंगे। भाजपा की तरफ से शुरू हुई बटेंगे तो कटेंगे वाले नारे से अब राजनीति कुत्ता, चोर, लुटेरा, औरंगजेब और आतंकवादी तक पहुंच चुकी है। इतने दिनों में इतने शब्दों का सफर Maharashtra के विधानसभा चुनाव में दोनों गठबंधनों के बीच हुआ है। मैं इस पर बात नहीं करूंगा कि कौन सही है और कौन गलत, हम इस पर बात करेंगे कि इस चुनाव की हकीकत क्या होने वाली है। अगर Maharashtra की आबादी को समझे तो इसमें बावन फीसदी ओबीसी की आबादी है और ओबीसी वाले इलाके विदर्भ का एक बड़ा क्षेत्र है जिसमें बासठ विधानसभा सीटें हैं। दूसरी तरफ मराठा वोट बैंक दूसरी सबसे बड़ी आबादी है, इसकी कुल आबादी अट्ठाईस प्रतिशत है। अगर इन दोनों की आबादियों को जोड़ दिया जाए तो इसकी कुल आबादी अस्सी प्रतिशत हो जाती है और यही आबादी Maharashtra की सत्ता का सिंह द्वार तय करने वाली है। mahayuti गठबंधन में शामिल भाजपा और शिवसेना एकनाथ शिंदे गुट कुछ महीने पहले तक मराठा आरक्षण और ओबीसी आरक्षण के समर्थन में बोल रही थी, लेकिन अब अचानक से यह चीज़ बदल गई है और ये चीज़ें बदल रही है। अब फोकस आरक्षण से हटकर दोनों को साथ लेकर चलने पे आ रही है और ये सस्ती राजनीति भी है। इसलिए यूपी के सीएम योगी आदित्यनाथ ने Maharashtra के चुनाव में जिस नारे को हवा दिया वह नारे साफ कहती है कि हमसे आरक्षण पर बात नहीं करो, फिलहाल तुम साथ आ जाओ और हम हिंदुओं को जोड़कर राजनीति करेंगे। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ओबीसी का हिमायती करते रहे हैं और योगी हिंदू एकता की, लेकिन यह कार्ड Maharashtra के चुनाव में कितना काम करेगी यह समझना होगा। BJP एक है तो सेफ है के साथ वोटों के जटिल समीकरण को एक साथ साधने की कोशिश कर रही है। भाजपा की कोशिश है कि मराठा और ओबीसी दोनों ही वोट बैंक एक साथ मिल जाए, लेकिन राजनीतिक बात यह है कि जो मराठा समाज आरक्षण के मुद्दे पर विद्रोह छेड़ दिया था वो बिना आरक्षण की बात माने किसके खेमे में आ जाएगी।
मराठा समुदाय का वर्चस्व Maharashtra की राजनीति में हमेशा से महत्व रखती है। 2019 के विधानसभा चुनाव में निर्वाचित 288 विधायकों में से करीब 160 विधायक मराठा थे। हाल ही में हुए लोकसभा चुनाव में भी सूबे के आधे से अधिक सीटों पर मराठा कैंडिडेट ही चुनाव जीते। अगर वोट बैंक के लिहाज से देखें तो Maharashtra में मराठा वोट बैंक की सबसे बड़ी आबादी है। यही वजह है कि हर राजनीतिक दल इसकी बात कर रहा है। मराठा समुदाय का वर्चस्व वाले मराठवाड़ा में विधानसभा की 46 सीटें हैं और पश्चिम Maharashtra में 70 सीटें हैं। अब अगर मराठा बहुल इन दोनों इलाकों को मिला दे तो कुल आंकड़ा 116 तक पहुंच जाती है। मराठाओं का सबसे बड़ा मुद्दा आरक्षण का रहा है। आरक्षण का मुद्दा मराठा का सबसे बड़ा मुद्दा है। अब भाजपा और उसके गठबंधन mahayuti ने मराठा आरक्षण की बात करना बंद कर दी है और मराठा आरक्षण को लेकर जो आंदोलन हुई थी उस चर्चा को दबा दी गई है। लेकिन मराठाओं की आरक्षण पर बात नहीं करना मराठा समाज को रास नहीं आने वाली है। इसका नुकसान भाजपा को सीधे होगा। वह ओबीसी राजनीति में प्रधानमंत्री मोदी ओबीसी समुदाय के लिए सिर्फ एकता की बात कर रहे हैं। वह विकास पर कोई महत्वपूर्ण मुद्दे नहीं दे पा रही हैं। यह भी BJP को फायदा नहीं दिलवा सकती है क्योंकि इनके वास्तविक मुद्दे से दूर दूर तक कोई नाता नहीं है। mahavikas aagaadi का फॉर्मूला विदर्भ में दलित, मुस्लिम, कुनबी पर काम कर रही है। बाकी हिस्सों में मराठा, मुसलमान और दलित के फॉर्मूले पर काम कर रही है। और मराठा आरक्षण पर mahavikas aagaadi का भी कोई क्लियर स्टैंड नहीं दिखता है। हालांकि वो समर्थन की बात कर रही है और वो कह रही है कि हम आरक्षण देंगे, जिससे मराठा समाज को साथ लाने में mahavikas aagaadi कामयाब हो सकती है। और इस तरह संभव है कि mahayuti को मराठा से नाराजगी झेलनी पड़े। Maharashtra में अनुसूचित जाति के लिए 29 सीटें आरक्षित हैं। इसके कुल आबादी 14% है। mahavikas aagaadi इस वाले फैक्टर में एक मजबूत स्थिति में आ सकती है। इसमें एक और फायदा हो सकता है मुस्लिम वोटरों का। 288 सीटों में से लगभग 38 सीटों पर मुसलमानों का वर्चस्व है, जहां पर मुसलमानों की आबादी 20-20 प्रतिशत से ज़्यादा है। और राज्य में लगभग 9 ऐसी सीटें हैं जहां पर मुसलमानों की आबादी 40 प्रतिशत से ज़्यादा है। अगर इन वोटों को साधने में mahavikas aagaadi कामयाब रही तो एक बड़ी जीत हो सकती है। एक है तो सेफ है के नारे से मोदी को हिंदू वोटरों से तो फायदा हो सकता है, लेकिन इससे यह साफ होगा कि मुसलमान का कुल वोटर mahavikas aagaadi के खाते में जाएगी। पीएम मोदी ने एक है तो सेफ है के नारे को आगे बढ़ाया और कांग्रेस पर आदिवासियों, पिछड़ों और दलितों को आपस में बांटने का आरोप लगाया। पिछड़ों और दलितों को BJP समझ रही है कि कांग्रेस आरक्षण छीन लेगी। जाहिर है पिछड़े और दलितों को साथ मिलाने के लिए ये बात भाजपा कर रही है। हालांकि पीएम मोदी जिस तरीके की बातें कर रहे हैं उससे हिंदुओं पर कितना असर पड़ेगा और इन दलितों पर कितना असर पड़ेगा, ये देखना होगा। Maharashtra में 14 प्रतिशत आबादी दलितों की है, लगभग ग्यारह दशमलव पाँच छः प्रतिशत आबादी मुसलमानों की है और नौ दशमलव तीन पाँच प्रतिशत आबादी आदिवासियों की है। अगर एक है तो सेफ है के नारे से इन आदिवासियों दलितों पर काम हुआ तो फायदा होगा, जिसकी संभावना कुछ हद तक दिख रही है। लेकिन इसमें चूक हुई तो mahayuti को दोबारा सरकार नहीं बना पाएगी। नेताओं के चुनावी मुद्दों को अगर हटा दे तो जनता के जो मुद्दे हैं उसमें महंगाई, बेरोजगारी नजर आती है। Maharashtra में कृषि क्षेत्र का दुर्दशा और Maharashtra में किसानों की बढ़ती आत्महत्या एक बड़ा मुद्दा है। इसके अलावा सोयाबीन, गन्ना, कपास और प्याज के मुद्दे भी Maharashtra के चुनाव में मायने रख सकती है। इन फसलों को उगाने वाले किसानों की समस्या इस चुनाव के नतीजे पर असर डाल सकती है। लेकिन अगर आप इस चीज़ को ठीक से समझे तो Maharashtra की जनता अब किसके साथ जाएगी, क्या लगता है आपको? जिस तरीके से महंगाई, बेरोजगारी और किसानों की आत्महत्या बढ़ी है और अभी भी भाजपा की सरकार है, इस हिसाब से भाजपा क्या दोबारा सत्ता में वापसी कर पाएगी? लेकिन ये मुश्किल होता दिख रहा है, क्योंकि mahavikas aagaadi जिस तरीके से अपनी बातें रख रही है और अभी जो mahayuti की सरकार है वो भ्रष्टाचार में लिप्त साबित हो रही है, ऐसी बातें सामने आ रही है। हाल ही में शिवाजी की मूर्ति टूट गई थी और इसका उद्घाटन पीएम नरेंद्र मोदी ने खुद किया था। लेकिन ये मूर्ति क्यों टूटी थी? क्योंकि इसमें एक मामला भ्रष्टाचार का था और भ्रष्टाचार का मामला पूरी तरह से नकाब से ऊपर उठ गई थी। तो ये बात सामने आ गई कि mahayuti की जो सरकार है वो भ्रष्टाचार से लिप्त है और सरकार इस पर कुछ नहीं बोलती है। Maharashtra की सरकार में कितनी भ्रष्टाचार है, कितने सारी चीज़ें हैं, इस पर कोई बात नहीं कर रहा है। तो इससे जनता को सीधे तौर पे असर होगा। उन्हें पता है कि वर्तमान की सरकार किस तरीके से आगे बढ़ रही है और वो किन मुद्दों पर बात कर रही है। लेकिन अगर ठीक से समझे तो Maharashtra में चुनावी राजनीति में इस बार का जो मामला है वो ज़रूर एक अनोखा परिणाम देने वाला होगा। अगर भाजपा सत्ता में आती है तो ये पूरे देश की राजनीति में एक महत्वपूर्ण बदलाव लाएगा। अगर mahavikas aagaadi सत्ता में आती है तो एक कांग्रेस पार्टियों और इन लोगों के लिए एक अच्छा मौका मिलेगा अपनी बात को फिर से जनता तक वापस ले जाने में, इनको मजबूती मिल सकती है। लेकिन इन सभी चीज़ों के बीच आपको क्या लगता है कि मराठा समाज, ओबीसी समाज किस तरीके से Maharashtra की जनता अब किसके पाले में जाएगी और किस तरीके से सरकार बनाएगी? आप इन सभी चीज़ों पर क्या सोचते हैं ये हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। तब तक के लिए नमस्कार, मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद।